तेग्निकल एनलिसस की पिछली क्लास में हमने moving average गो पड़ा exponential moving average को पड़ा moving average के सारे concept हमने clear किए small app Webrand हम study किया SME हमने study की और आज हम moving average का ही दूसरा जो की एक leading indicator है उसका ही अगला part है MACD हमने बताया था कि दो indicator काम करते हैं market के अदर leading indicator रो sürग इंडिके तो lagging indicator के दो पाट थे MA CD और moving average यानि कि MA MA हमने study किया आज हम study करेंगे MA CD मेरा नाम इश्वर सिंग मैं एक technical analyst, mentor एवं से भी registered investment advisor हूँ और आपके बीच में सारी की सारी research करके एक tutorial में लेकर आ रहा हूँ ये एक अच्छी series आपके लिए बना ही है तो आप किर्प्या करके इस channel को subscribe करें मेरे YouTube channel को ताकि मैं और अच्छी अच्छी videos आपके लिए लाता रहूँ आपके बीच में educational tutorial stock market को लेके मैं पहुचाता रहूँ तो friends, MA CD basically है क्या? समझते हैं MA CD क्या है? MA CD Moving Average Convergence Divergence नाम से ही समझ माता Moving Average Convergence Divergence यानि कि ये भी Moving Average ही है लेकिन ये काम कैसे करता chart को और plot कैसे करता chart को उपर ये दो Moving Averages के combine को relationship को बताता है और उस relationship को ही chart को प्लोट करता है as a convergence और as a divergence जब हम chart पर study करने के लिए जाते हैं MA CD को तो हम उसको convergence में study करते हैं और divergence में study करते हैं chart के उपर हम इसको line chart में या फिर histogram में देखते हैं जो depiction आता chart को पर या तो line chart के line के थूँ आता है MA CD का या फिर एक histogram के थूँ आता है ये chart को पर दिखता कैसा है depiction कैसा होता है, visualization कैसा होता है यह थोड़ा सा समझते हैं, देखिए, यह हमने एक, मैं आपको पीछे भी बता रहा था कि ज़्यादा तर इंडिगेटर के लिए जो नीचे वाला विंडो होता, वो काम करता है, सिर्फ मुविंग एवरिजिज या कुछ एक इंडिगेटर ऐसे होते हैं, जो प्राइस के उप यह तो सिर्फ बॉंडरी लाइन है, उपर का लाइन, नीचे का लाइन, यह तो विंडो है, इन लाइन को आप एग्णोर कीजिएगा, यह विंडो है सिर्फ, आपका जो इंडिगेटर के अंदर जो यूज होने वाला लाइन है, वो यह लाइन है, इसको बोलते हैं, जीरो से स्टार्ट होता है, यह जीरो लाइन कहते हैं इसको, ठीक है, अब इसमें क्या है कि नीचे कुछ निमर्स होते हैं, कुछ इसमें वैल्यू उपर की तरफ होती हैं, सपोज कि 10, 20, यानि कि यह माइनस में, माइनस 10, माइनस 20, यह 10, 20, अब इसके साथ मैं जिससे बता रहा इसके EMMA से प्वैल डेज का EMMA सब्ट्रैक्ट करने के बाद में एक वैल्यू निकल काता है, वो वैल्यू होता है MACD, तो ज्यादा क्यालकुलेशन में जाने की जरूरत नहीं है, और इसको किसके साथ में हम प्लॉट करते हैं, 9 डेज एक्सपोनेंशल मूविंग एवरेज के साथ में है, जो 9 डेज का मूविंग एवरेज होता है, इसको बोलते हैं, सिगनल लाइन, और इसको जो होता है, इसको बोलते है MACD, देखिए, सपोर्ज कि आपका ये एक डॉट्टिट ये वाला आपका, ये लाइन है, ये कौन सा है आपका, 9 डेज, 9 डेज, ये वाला लाइन, इसके साथ में एक ये सॉलिड लाइन है, ये सॉलिड लाइन है, ये कौन सी लाइन है, ये लाइन है आपका, MACD लाइन, तो इसमें 3 figure आपको दीख रहे हैं इसके उपर ये तो सिर्फ boundary है इसके उपर 3 figure आपको कौन सी दीख रही है आपको एक horizontal line दीख रहा solid line जिसको बोलते है zero line अगला आपको दीख रहा एक signal line इसको 9 days EMA को हम इसको signal line भी बोल सकते है एक signal line हो गया और अगला हो गया EMA CED अब इसके साथ में हमें study करना है इसको ये study करना कि कैसे study होता है इसके साथ में तो कैसे कैसे होता है एक तो होता है इसमें center line crossover center line कौन सा है ये आपका center line है zero जब-जब market इसको उपर जाता है यानि कि moving average जब इसके नीचे आता है तो इसको negative mark करते है यानि कि market beer side में होता है जब-जब इसका crossover आता है उपर की side में तब-जब इसको हम positive mark करते है यानि कि bullish market ये बनता है जितनी बार भी ये conversion आपका crossover आएगा नीचे की side में crossover आया market beer is उपर की side में crossover आया market bullish एक चीज दूसरी चीज इसको हम plot करते है 9 days EMA के साथ में जो कि signal line है सेम यही formation इसके साथ में बनता है इसका जैसा कि central line के साथ में जो formation बना था वो ही बनता है moving average के साथ में जो 9 days का exponential moving average है अगर इसको इसने उपर के side में cross किया तो positive signal यह क्या था आपका positive bull signal यहाँ पर क्या है आपका यह signal जो आपका है bear signal तो जितनी बार भी crossover बनेंगे अगर crossover उपर की side में बने bull signal नीचे की side में बने bear signal यानि कि जब 9 days exponential moving average को एक MACD cross करता है तो इसका मतलब यह होता उपर की side मगर cross करता है इसका मतलब यह होता है कि छोटा moving average बड़ी moving average को cross करके जा रहा है और मैंने आपको moving average में पढ़ाया था आपको बताया था कि जितनी बार भी छोटा average बड़ी average को cross करके उपर जाएगा तो उस time frame को पर जो momentum होगा price का वो momentum अच्छा momentum होगा तो यह आपको एक early indication दे देता है थोड़ा सा वैसे तो averages चाहें moving average हो चाहें MACD हो यह price को follow करते हुए जाते हैं क्योंकि यह price यह trend following indicators हैं जैसे यह trend move करता है वैसे वैसे यह follow करते हैं लेकिन फिर भी आपको कुछ early signals भी generate करते रहते हैं तो एक तो आपको यह हो गया दूसरा क्या हो गया overbought oversold overbought zone में market कब जा रहा है यह आपको बताता रहता है देखिए zero line को cross करके positive side में जाएगा तो यह आपका bullish signal लेकिन एक exhaustion line तक आपको चला गया तो यहां पर आकर overbought का situation आ जाता है और जादा down आ गया तो oversold का situation आ जाता है लेकिन overbought और oversold MACD indicator से perfectly judge नहीं किये जा सकते दूसरी चीज trend is your friend हम हमेशा पढ़ते हैं जब market bull trend में होती है तो bull trend में कोई भी overbought zone काम नहीं करता हो वहां पर क्या काम करता है market suppose करो देखिए यह market का trend है यह market का trend है हम यहाँ पर overbought signal हमें दिखाया पर यह overbought signal दिखा लेकिन market का trend कितना solid है trend intact है बना हुआ trend है और पूरा formation लेके आगे बढ़ता हुआ trend है तो यहाँ पर overbought जो signals आएंगे यह false signal आने का possibility जादा रहेगा market strength के अंदर है अच्छे volumes आ रहे है market लगातार उपर की तरफ मूव कर रहा है तो इसलिए market हो सकता है थोड़ा बहुत रिजियूम करें और फिर से market उपर की तरफ मूव कर जाए तो जब भी market जिस direction में होता है उस direction में overbought zone हो या downside में market उसी ट्रेंड का अंदर downside में हो और उसल अगर zone में market आता है तो उन्हें हमें null and void करना चाहिए सिर्फ एक warning signal की तरह हमें उन्हें देखना चाहिए not more than that हां लेकिन अगर market इस तरह की से चल रहा है move कर रहा है और move करते करते market नहीं यहाँ पर आकर यह overbought zone तो छोड़िए अगर यहाँ पर trending market का अंदर यानि कि market उपर की तरफ अगर trend कर रहा है तो यहाँ पर कोई अगर इसने ऐसे करके यहाँ एक trend बनाया और यहाँ पर oversold आपको market दिखाई पड़ता है तो यह better काम करेगा यानि कि buying market के अंदर oversold better काम करेगा और sale market के अंदर overbought better काम करेगा तो market का trend उपर की तरफ है थोड़ा सा correction जो भी आया यह oversold दिखाई चार्ट को पर अब आप इसको as a buy signal ले सकते हैं क्योंकि यहाँ जो trend था जो long term trend है जो बड़ा trend है उसका वो intact solid trend है strength के साथ में move करता हूँ trend है तो यहां oversold की condition में market oversold हुआ तो हम यहाँ पर आपनी क्या कर सकते हैं buying opportunity find out कर सकते हैं यहाँ buy कर सकते हैं दूसरे signals के साथ में हम इसको cope up कर लेंगे ऐसे ही market आगर नीचे की side में move कर रहा है तो oversold वाला जो कंशर्ट आता है यहाँ work नहीं करेगा oversold का लेकिन यहाँ पर आकर थोड़ा बहुत move करता और यह position overbought किया जाती है overbought पर यहाँ से sale signal generate होंगे क्या होंगे? sale signal generate होंगे और possibility हैगा market का वापस नीचे आने का क्योंकि पीछे का जो trend है वो बहुत solid और intact और बहुत ही strength के साथ में trend बना हुआ आ रहा था थोड़ा सा market ने breathe किया थोड़ा सा market move किया उपर की तरफ लेकिन वापस से हमें oversold के signals आने लगे जब हमें overbought के signal आने लगे लेकिन जब हमें overbought के signal आए तब हम इसको as a trading signal मानेंगे लेकिन जब जब हमें नीचे की market में oversold signal आएंगे हम उसे warding signal मानेंगे उपर की market में जो signal आएंगे overbought के तब भी हम उन्हें warding signal मानेंगे लेकिन वहां correction पर जो oversold आता है वहां ही हम उनको buying signal मानेंगे ठीक है यह overbought और oversold का zone हुआ अगला क्या है हमारे पास में divergence divergence कैसे काम करता है divergence में इसी में example ले लेते हैं हम एक नया example चलो लेते हैं यह market का trend है यह market का trend है और यहाँ इस window के नीचे आपका MACD काम कर रहा है MACD क्या काम कर रहा है यह MACD का depiction आ रहा है चार्ट को उपर अब आप देखिएगा यहां से market ने correction देना start किया यह market ने क्या दिया correction का face इसके बाद से आप देखिए यह वाले यहां से आपने market को ढलना शुरू देखा लेकिन trend क्या बता रहा है trend बता रहा है लगातार उपर का strength तो divergence जब भी आते हैं अगर price का downfall आ रहा है price अगर नीचे आ रहा है तो that is called the bear signal यानि कि momentum जो signal दे रहा है वो signal intact है वो मानना चाहिए वो signal मैं आपको इस तरीके से बताता हूँ दो तरीके के signal आएंगे market को उपर आपको positive signal आएंगे positive signal कर आएंगे market टूट रहा है market टूट रहा है और आपको momentum उपर का signal दे रहा है momentum बना हुआ उपर की तरफ यह positive signal रहेगा और negative signal कौन सा रहेगा market नीचे आ रहा है market उपर जा रहा है और signal momentum नीचे की तरफ दिखा रहा है आपको momentum ने weakness दिखाई लेकिन आपका trend उपर की तरफ है तो वो negative signal है यानि कि momentum जो signal दिखाएगा उस signal के हिसाब से चलना है price पर divergence आ रहा है तो माल लेना चाहिए कही ना कही उस trend के अंदर weakness है मैं एक example आपको देता हूँ अगर एक cricket का match चल रहा है उसमें एक खलाडी खेलने के लिए आता है तो spectators जो बैठे हुए होते हैं उनको दिखता है कि एक well settled खलाडी है अच्छा fitness है अच्छी fitness के साथ में खेल रहा है लेकिन कहीन है कहीं वो injured है और injured कैसे है वो अंदर से injured है hidden injured है वो दिखाई में नहीं पड़ रहा किसको दिखाई पड़ रहा है वो physiotherapist को पता है कि ये खलाडी injured है तो होगा क्या? injured क्लाडी क्या उतना अच्छा perform कर पाएगा? नहीं कर पाएगा लेकिन देखने वालों को क्या दिखेगा? खलाडी का trend दिखेगा खलाडी का base दिखेगा खलाडी का quality दिखेगा और expectation रहेगा है कि खलाडी अच्छा करेगा लेकिन injured खिलाडी अच्छा नहीं कर पाता इसलिए कुछ चीज़ें ऐसी होती है divergence में हमें क्या दिखता है price का momentum उपर का दिख रहा है लेकिन divergence नीचे का दिख रहा है उस momentum का तो negative momentum को देखिया आप price के trend को मत देखिया आप price का trend नीचे की तरफ है लेकिन momentum indicator दिखा रहा है कि price के अदर अभी strength है तो market positive moves पर जाएगी अगली चीज में थोड़ा conclude कर देता हूं इसको conclusion यह है कि moving average हो या फिर moving average convergence divergence हो दोनों के दोनों trending market के उपर plot किये जाते हैं कभी भी हम इन्हें चोपी markets में sideways market में plot करके नहीं देखेंगे यह आपको results नहीं देंगे आपको सिर्फ इन्हें आपको सिर्फ trending market के अंदर देखना है और यह trend following indicator है यह price के पीछे-पीछे move करने वाले indicators हैं यह edge support, resistance आपको देते हैं इसमें मैं एक चीज़ और आपको जोड़ना चाहता हूँ जैसे कि अभी हम पढ़ रहे थे कि दो तरीके का होता है एक तो line में, MACD line में हम इसको study करते हैं एक MACD histogram में हम इसको study करते हैं तो MACD histogram क्या है उसके बारे में ज़्यादा clarification मैं नहीं देना चाहता क्योंकि सारा का सारा वो इसी तरीके से move करता है जैसे MACD move करता है वैसी MACD histogram move करता है लेकिन थोड़ा सा deep insight होता है इससे थोड़ा सा सारे के सारे formulas, सारे के सारी calculations सारी के सारी visualization such like that है MACD तो अगर आप MACD histogram को भी अपने chart को पर plot करना चाहें तो वो भी plot कर सकते हैं अगर आप MACD histogram plot करते हैं तो आप MACD छोड़ दीजिए बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि SMA था simple moving average और exponential moving average कोई simple moving average को calculate करता है कोई exponential moving average को carry करता है तो दोनों में से किसी को भी कीजिए values देते हैं दोनों के दोनों लेकिन MACD histogram थोड़ा weighted होता है लेकिन जादा तर लोग उसको इस्तेमाल नहीं करते हैं आज की class में इतना ही अगली class में हम अगले indicators लेकर आएंगे आज MACD के वारे में हमने पूरा समझ में समझने की कोशिस करी MACD है क्या यह कैसे divergence आता है कैसे इसमें convergence आता है और कैसे ही इसमें cross-overs आते हैं अगली class हम फिर लेकर आएंगे अगली class में हम दूसरे indicators के साथ में study करेंगे lagging indicator आपका complete हो गया lagging indicator में हमने दो इंडिगेटर ही study करने थे moving average और moving average convergence, divergence अगली class में हम सिर्फ leading indicators को पढ़ेंगे आपने इसको watch किया आप तसली से देखिए इसे अच्छे से देखिए काफी चीज़ें आपको इसमें सीखने को और समझने को मिलेंगी आज के लिए इतना ही Thank you very much